Hi friends, Himachal Pradesh web series के दूसरे एपिसोड में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Himachal Pradesh एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री 1971 से प्रेजेंट टाइम तक। लास्ट एपिसोड में हमने ये जाना कि Himachal Pradesh के गठन से लेकर Himachal Pradesh के स्टेटहुड बनने की कहानी। 15 अप्रैल 1948 को जब Himachal Pradesh बना तो उस समय के पश्चात 1951 तक Himachal Pradesh chief commissioner province रहा। 1950 में जब हिंदुस्तान का संविधान बन के तैयार हुआ तो संवैधानिक व्यवस्थाओं के अनुरूप भारतीय क्षेत्रों को part A, part B, part C और पार्ट डी में डिवाइड किया गया। Himachal Pradesh के हिस्से में आया part C state. First नवंबर 1951 से 1956 तक Himachal Pradesh भाग ग राज्य यानी कि पार्ट सी स्टेट बना रहा। पार्ट सी स्टेट के मैकेनिज्म में लेफ्टिनेंट गवर्नर की अध्यक्षता में एक लिमिटेड शक्तियों वाली विधानसभा का गठन किया गया। Himachal Pradesh में भी 36 मेंबर वाली विधानसभा का गठन किया गया। Himachal Pradesh में उन्नीस सौ बावन में पहली बार लोकतांत्रिक सरकार बनी, जिसकी मुखिया की जिम्मेदारी डॉक्टर वाई एस परमार की थी। सेवन्थ अमेंडमेंट 1956 में एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया इस अमेंडमेंट के द्वारा, जिसके द्वारा जो प्रेजेंट क्लासिफिकेशन था ए बी सी डी, इसको हटाकर एक नया क्लासिफिकेशन किया गया। अब इस क्लासिफिकेशन में तीन भागों में बांटा गया, राज्य, केंद्र शासित प्रदेश और अन्य अर्जित क्षेत्र, यानी कि state, union territory and acquired area. और Himachal Pradesh के हिस्से में आया यूनियन टेरिटरी, केंद्र शासित प्रदेश। Himachal Pradesh 1956 को केंद्र शासित प्रदेश बना। इस केंद्र शासित प्रदेश के मैकेनिज्म में टेरिटोरियल काउंसिल का गठन किया गया। टेरिटोरियल काउंसिल के पास शक्तियाँ बड़ी लिमिटेड थी, उनका वही काम था कि लेफ्टिनेंट गवर्नर को सलाह दी जाए। तो 1956 से उन्नीस तक Himachal Pradesh territorial council plus lieutenant governor वाला स्टेट बना रहा। उन्नीस में जिन राज्यों को केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया गया था, उन राज्यों में विधानसभाओं की वापसी हुई। Himachal Pradesh में भी उन्नीस में विधानसभा की बहाल की गई और यहाँ पे लोकतांत्रिक सरकार का गठन हुआ। उन्नीस से उन्नीस सौ इकहत्तर तक Himachal Pradesh केंद्र शासित प्रदेश बना रहा, लेकिन Himachal Pradesh में लोकतांत्रिक सरकार उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर तक लगातार कार्यरत थी। 25 जनवरी 1971 को Himachal Pradesh को स्टेटहुड मिला। Himachal Pradesh के लोगों को लगा कि जैसे उनके सपनों का आसमान मिल गया और Himachal Pradesh भारतीय संघ का अठारहवां बड़ा राज्य बना। स्टेटहुड बनने के पश्चात Himachal Pradesh अब सही मायने में विकास के विकास के पथ पर अग्रसर हो रहा था। लेकिन हम जैसा कि जानते हैं कि Himachal Pradesh एक पहाड़ी प्रांत है, संसाधनों का अभाव हमेशा से Himachal Pradesh में रहा। लेकिन तमाम तमाम अभाव के बावजूद भी डॉक्टर वाई एस परमार का नेतृत्व और उनकी दूरदर्शिता के कारण Himachal Pradesh लगातार विकास के नए आयाम छू रहा था। 1971 के अंत और 1972 के प्रारंभ में Himachal Pradesh में विधानसभा के चुनाव हुए। इन विधानसभा के चुनाव में एक बार फिर भारतीय और राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी का को बहुमत मिला और डॉक्टर वाई एस परमार का जलजला Himachal Pradesh में जारी था। Doctor Y S Parmar Himachal Pradesh के एक बार फिर और आखिरी बार मुख्यमंत्री बने। तो उन्नीस सौ बहत्तर के प्रारंभ में भी यह हवा चलनी शुरू हो गई कि 1966 के पश्चात पंजाब पुनर्गठन से जिन क्षेत्रों को Himachal Pradesh में विलय किया गया था, उनका व्यवहारिक पुनर्गठन करना अनिवार्य है। क्या थी पुनर्गठन की कहानी, आइए थोड़ा सा समझते हैं। 1966 में Himachal Pradesh में पंजाब पुनर्गठन से चार पहाड़ी क्षेत्रों को Himachal Pradesh में विलय किया गया, यानी कि चार ज़िले 1966 में Himachal Pradesh में विलय किए गए, कांगड़ा, शिमला, लाहौल स्पीति और कुल्लू। तो उन्नीस सौ बहत्तर में जिनका पुनर्गठन किया गया ज़िलों का, उसमें प्रमुख ज़िला था कांगड़ा। इसके अतिरिक्त महासू और शिमला ज़िलों का भी पुनर्गठन किया गया। कांगड़ा ज़िले को तीन भागों में विभाजित किया गया, कांगड़ा, हमीरपुर और ऊना ज़िला। यानी कि कांगड़ा कांगड़ा से उत्पन्न होने वाले ज़िले थे हमीरपुर और ऊना ज़िला। इसके अतिरिक्त महासू ज़िला और शिमला ज़िला को पुनर्गठन किया गया, यानी कि उनके क्षेत्रों को, को पुनर्गठित किया गया। और महासू और शिमला के पुनर्गठन से शिमला ज़िला यथावत बना रहा और एक एक नया ज़िला अस्तित्व में आया, उसका नाम था सोलन ज़िला। महासू नाम हमेशा के लिए हटा दिया गया। यानी कि 1971 में 10 ज़िलों वाला Himachal Pradesh अब उन्नीस सौ बहत्तर में 12 ज़िलों में तब्दील हो चुका था। और जो नए अस्तित्व में आए ज़िले थे उसमें हमीरपुर, ऊना और सोलन तीन नए ज़िले बनाए गए। वर्तमान समय में यदि हम देखें तो Himachal Pradesh के प्रशासनिक ढांचे में तीन मंडल, जिसमें कि मंडी जो कि सबसे बड़ा मंडल है, कांगड़ा और शिमला। मंडी यदि हम बात करें तो पांच ज़िले समाहित है, मंडी, बिलासपुर, हमीरपुर, लाहौल स्पीति और कुल्लू। शिमला में चार ज़िले, शिमला, किन्नौर, सोलन और सिरमौर।
कांगड़ा में तीन ज़िले, कांगड़ा, ऊना और चंबा ज़िला समाहित है। इसके अतिरिक्त बारह ज़िले और सेवेंटी उपमंडल, सेवेंटी एट ब्लॉक्स, एक सौ पाँच तहसील्स, सिक्सटी टू सब तहसील्स Himachal Pradesh के प्रशासनिक ढांचे में समाहित है। Himachal Pradesh की एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री जो कि 1948 से शुरू होती है प्रेजेंट टाइम तक, उसका जो पहला फेज़ था 1948 से 1971 के बीच, वो Himachal Pradesh को आकार देने का समय था। और 1971 के पश्चात जब Himachal Pradesh को एक व्यवस्थित आकार मिल चुका था तो दूसरा फेज़ Himachal Pradesh में इंस्टीट्यूशन के डेवलपमेंट का था। और इन इंस्टीट्यूशन की डेवलपमेंट की कहानी में यदि हम बात करें तो Himachal Pradesh public service commission का गठन, Himachal Pradesh उच्च न्यायालय का गठन, Himachal Pradesh विश्वविद्यालय का गठन, Himachal Pradesh Himachal Pradesh प्रशासनिक प्रशिक्षण संस्थान फिरलौन का गठन, तमाम तरह के इंस्टीट्यूशन का गठन Himachal Pradesh में किया गया। इन इंस्टीट्यूशन की कहानी हम किसी और एपिसोड में पढ़ेंगे। यदि आपको ये एपिसोड पसंद आ रहे हैं और यदि आप यूट्यूब इस प्रोग्राम को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें और साथ में घंटी भी दबा दें कि जब अगला एपिसोड अपलोड किया जाए तो उसकी जानकारी आपको आती रहे। यदि आप फेसबुक इस प्रोग्राम को देख रहे हैं तो लाइक करें, शेयर करें। यदि आपके इस प्रोग्राम के बारे में कोई सुझाव है या आप कुछ ऐसा टॉपिक हमसे चाहते हैं कि हम आपसे डिस्कस करें तो कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट ज़रूर करें ताकि हमें पता चल सके कि ये हमारा प्रयास आपकी तैयारी या आपकी जानकारी को दुरुस्त कर रहा है या नहीं। आज के लिए इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी। शुक्रिया।